Hello, good morning to all class seven के बच्चे। हम लोग पढ़ रहे थे पार्ट अट्ठारह सुनहरे कल की खोज। ये पार्ट पूरा हो गया और इस पार्ट का अंतिम भाग है भाग पाँच, प्रश्न उत्तर की बारी है। तो क्लास सेवन के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं ये उनके लिए है पार्ट अट्ठारह सुनहरे कल की खोज, भाग पाँच, प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है, बच्चों को मुक्त जीवन जीने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? बच्चों को आज़ादी में खेलने के लिए, आज़ादी के साथ जीवन व्यतीत करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? तो इसका उत्तर है, <clears throat> बच्चों को घर जहां वे अपने परिजनों के साथ, अपने माता पिता के साथ हंसी खुशी से रह सके, एक स्कूल हो जहां शिक्षा के लिए पारिवारिक एवं सामाजिक वातावरण जहां उन्हें अच्छे संस्कार मिले, वो अपने हमजोलियों के साथ खूब खेल सकें, साथ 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 अच्छे स्वास्थ्य के लिए उन्हें अच्छा पोषा पोषा आहार भी मिल सके। अब देखिए दूसरा सवाल, गरीब और लाचार परिवारों के बच्चे किन किन काम धंधों में लग जाते हैं? लेखक कहता है कि आज के इस माहौल में रहने वाले जो गरीब और लाचार, विवश, मजबूर परिवारों के बच्चे हैं, वो किस तरह के काम में लग जाते हैं? इसका उत्तर है, कुछ बच्चे अपने माता पिता के काम में हाथ बटाते हैं, व्यापार में मदद करते हैं। कई बच्चे पर्यटक गाइड दुकानों में काम करते हुए नजर आते हैं, रेस्टोरेंट में, ढाबों में और कहीं पर झूठे बर्तन, झाड़ू पोछा साफ करते हुए दिखाई देते हैं। तीसरा सवाल है, लोग बड़ों की जगह बच्चों से काम क्यों करवाते हैं? लेखक कहता है, बच्चों की जगह, सॉरी, बड़ों की जगह बच्चों से काम क्यों करवाया जाता है? इसका उत्तर है, <clears throat> क्योंकि बच्चों को काम के बदले बहुत कम पैसे दिए जाते हैं और वे चुपचाप काम करते हैं। अगर बड़ों को रखा जाए तो उनको मजदूरी ज़्यादा देनी पड़ेगी। कई बार तो उन्हें सिर्फ भोजन एवं कपड़ों के एवज में ही काम करवाया जाता है। अगला सवाल है, क्या बच्चों से काम करवाने से दुनिया की गरीबी मिट जाएगी? कारण सहित उत्तर दीजिए। इसका उत्तर है, यदि ऐसा होता तो अब तक गरीबी का नामो निशान न बचा होता। इसका ठीक उल्टा यह है कि बच्चों को काम करवा के उन्हें कम मजदूरी दी जाए, साथ ही सभी बच्चे शिक्षा से भी वंचित रह जाएंगे। यही गरीबी, निरक्षरता और बाल श्रम ऐसा दुष्चक्र है, ऐसा हमारे लिए चक्रव्यूह है जिसे ख़त्म करना बहुत हमारे लिए ज़रूरी है। अगला सवाल है, क्या बाल श्रमिकों को लेकर हमारा समाज संवेदनहीन है?
हमें क्या करना चाहिए? इसका उत्तर है, बाल श्रमों की, बाल श्रमिकों की समस्या को गंभीरता से समझना, बच्चों से काम न कराने की प्रेरणा देना, बच्चों का बचपन खुशहाल बनाने <clears throat> का प्रयास करना, समाज में बच्चों के प्रति संवेदना उत्पन्न करना, साथ ही उनको जागरूक और घर परिवार में बच्चों को सुखद माहौल प्रदान करना हमारे लिए अति आवश्यक है। अगला प्रश्न है, बाल श्रम निषेध एवं विनियमन कानून में कौन सी बातें कही गई है? बच्चों को काम न करवाया जाए इसके लिए कानून बनाया गया है बाल श्रम निषेध। ये कानून चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को खास तरह के व्यवसायों एवं उद्योगों में उनसे काम लेने से रोकता है। इसका उल्लंघन करने वाले पर जुर्माने के साथ सजा का भी प्रावधान है। अगला सवाल है, बाल श्रमिकों के बारे में श्री कैलाश सत्यार्थी जी के क्या विचार हैं? बाल श्रमिक अपने परिवार को गरीबी से मुक्ति नहीं दिलाता, वो परिवार पीढ़ियों तक गरीबी के जाल में फंसा रहता है। एक वर्ष की प्राथमिक शिक्षा से ही वे आगे चलकर पाँच से पंद्रह प्रतिशत अधिक कमाने लायक बन जाते हैं। गरीबी, निरक्षरता और बाल श्रम ऐसा दुष्चक्र है जिसे तोड़ना हमारे लिए अति आवश्यक है। अब इसमें एक सवाल आता है, सही वाक्य के सामने टिक करना है और गलत वाक्य के सामने हमने क्रॉस करना है। पहला है, अच्छे स्वास्थ्य एवं पोषण के लिए बच्चों को पोषाहार की आवश्यकता नहीं होती है, ये गलत है तो क्रॉस कर देना है। गरीब और लाचार परिवार अपने बच्चों को छोटे मोटे काम धंधों में लगा लगा देते हैं, ये सही है तो टिक कर देना है। बच्चों से ही काम इसलिए कराया जाता है कि उन्हें अधिक मजदूरी दी जा सके, तो ये गलत है, ये क्रॉस कर देना है। कुछ परिवारों में तो बच्चे ही उनकी आय के एकमात्र स्रोत होते हैं, ये सही है तो टिक कर देना है। बच्चों से व्यावसायिक काम नहीं लेना चाहिए, ये सही है तो इसका आपने टिक कर देना है। इसमें आता है शब्द ज्ञान। नीचे दिए गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए, one words for each sentence. जिसे टाला ना जा सके अटल, बचपन में साथ खेला हुआ साथी, जिसके पास काम धंधा न हो बेरोजगार, जो श्रम मेहनत करता हो तो श्रमिक, जो डरा हुआ हो उसे भयभीत कहते हैं। और विलोम शब्द आता है आखिर में। पहला है उचित का अनुचित, कुशल का अकुशल, न्याय अन्याय, अनिवार्य निवार्य यानी कि ऐच्छिक वैकल्पिक, ये औरल, और समर्थक का है विरोधी, और व्यक्त का है अव्यक्त। तो ये सारे एक्सरसाइज प्रश्न उत्तर आप कर लीजिए, इनको अच्छी तरह से समझ लीजिए और अपना काम अच्छी तरह से करते रहिए। धन्यवाद।